हलो मश्का में नाम है सुनेल और आप देकरें स्टुडेंट के रहा हैं हल्प यू आज के व्यूडियो में डिस्कस करेंगे एक बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट टॉपिक क्लास 10 की बैस्ट बुक बताने वाला हूं जो बच्चे भी क्लास 10 में और अभी तक बुक पड़्चेस नहीं करी या फिर NCRT ही है और रिफ्रेश्चर का सर्च कर रहे हैं पता कर रहे हैं टीचर्स वगेरा से स्टुडेंट वगेरा से बुक स्टॉल्स में जाकर कि सर कौन सी best book के हैं, कौन सी book हमें पता लग जाए, जिसको पढ़कर हम 10th को crack कर सके, 90 above score कर सके, तो हाजर हूँ मैं 10th की सारे subject की best book लेके, और इनको पढ़के आप easily 90 plus score कर सकते हैं, ये वो books हैं, जिनको specific toppers पढ़ते हैं, तो बिना time waste करते हैं, सबसे पहले आपका पसंदीदा subject, जरूरी नहीं आपको पसंद हो, mathematics से start करेंगे, mathematics में मैं 2 या 3 books बताने वाला हूँ सम्में, बहुत सारी books पढ़ने का कोई मतलब नहीं है, as a teacher अगर मैं suggestion दूँ, दो तीन book पढ़िये, या एक दो ही book पढ़िये, लेकिन उसको घोट के पी जाईए, इन दर सेंस है, कि उसको एक एक topic आपको मुँ जबानी होना चाहिए, याद, याद इन दर सेंस है, practice में होना चाहिए, mathematics में सबसे पहला suggestion जो कि हर teacher देता है, वो यह NCRT जी सबसे पहले करिए, तो सबसे पहले आपको NCRT ही लगानी है, अच्छी तरह पूरी NCRT solve करनी है, अगर in case NCRT solve करने में दिक्कत आ रही है, तो इसके solution जो हैं, बहुत बढ़िया book है, अर्यन की NCRT exemplar, आप वो खरी सकते हैं, उसमें NCRT mathematics के जितने भी questions है, सबके solutions available रहेंगे, आगे देखेंगे, सबसे पसंदीदा, सबसे popular book की तरफ बढ़ूँगा, secondary school mathematics by RS Agrawal Sir, अगर आपको 90 plus score करना है, तो सिर्फ NCRT पे rely नहीं कर सकते हैं, आपको एक refresher लेने पड़ेगी, market में सबसे best refresher available है, secondary school mathematics by RS Agrawal Sir की, इन सब book के link description में आपको मिल जाएंगे, आप वहां से भी purchase कर सकते हैं, अच्छा खासा online discount है, मैंने सब book के link दे रखें description में, तो in book का description भी आपको link में, या description, जो इसका link है, वो description में मिल जाएगा, साइंस की तरफ बढ़ेंगे, साइंस में भी again तीन चीज़े हैं, NCRT आपको सबसे पहले पूरी करनी है, जैसे ही कर लेते हैं, और solutions की तरफ बढ़ें, तो again, अरियंद के NCRT की exemplar आती है, जिसमें आपको साइंस के NCRT के सारे textbook के question सबका solution solved मिल जाएगा, पूरा clear description में link है, आप वहाँ से purchase कर सकते हैं, second जो है, next जो देखेंगे, वो है physics, chemistry और biology के लिए, एक combo pack है, लखमीर सिंग जी का बहुत ही better writer है, बहुत ही अच्छी book, आप हर जगे इसका review देख सकते हैं, टीचर से पदा कर सकते हैं, कि बहुत ही बहतरीन book है, और इसका एक combo आता है, जिसमें आपको physics, chemistry, biology, तीनों मिलने वाली है, तो ये purchase कर सकते हैं, description में इसका link है, वहाँ से आप purchase कर सकते हैं, तो ये हो गया हमारा science का, ये हो गया mathematics का, दो बड़े subject देखती है, अब तीसरा बड़ा subject की तरफ बढ़ते हैं, जो है हमारा social science, SST की तरफ, सबसे पहले NCRT अच्छे से लगानी है, अच्छे से आपको read करना है, समझ रहा है, क्या है, क्या नहीं है, plus आपको जो refresher की ज़रुत पड़ेगी, जिसमें सब कुछ मिल जाएगा, वो है, all-in-one आती है, अरिहन publication की है, social science की, वो आप purchase कर लेंगे, इसके लावा आपको कुछ भी पढ़ने की ज़रुवत नहीं है, अपने class 10th के social science को crack करने के लिए, link again इस book का भी description में आपको मिल जाएगा, आगे देखेंगे, English language के लिए बहुत important है, कि main main subject के साथ, जो English और Hindi और संस्कृत पगेरा subject है, उन पे भी हम equal focus करें, English language में एक ही book suggest करूँगा, मैं जो कि अरियन की all-in-one English language and literature नाम से आती है, बहुत ही अच्छी book है, इसको आप purchase कर सकते हैं, right, next देखेंगे, Hindi language के लिए, दो है, A और आपका B, A और आपका B आती है, दो book है, उसके लिए again, Aryan की all-in-one खरी सकते हैं आप, और Aryan की all-in-one, A के लिए भी और B के लिए भी आप Aryan की खरी सकते हैं, सारा material आपको practice paper से लेकर, NCRT के solutions से लेकर, आपको जो board paper से लेकर, सब चीज़े इस पर आपको मिल जाएगी, right, दोनों के English और Hindi, दोनों के books के link आपको description में मिल जाएंगे, आगे देखेंगे, Sanskrit के बारे में बहुत important है, together आप खरीए सकते हैं, बहुत ही बहतरीन book है, 10th के level के लिए, together with Sanskritum, इस नाम से आती है, link आपको description में मिल जाएगा, वहाँ से आप purchase कर सकते हैं, French के लिए देखेंगे, French भी optional subject रहता है कई बच्चों का, यहाँ पर together with French आती है, जिसमें आपको practice paper, salt paper, बहुत सारे चीज़ें, NCRT के solution, आपको जो books आती है आपकी, उसके आपको solutions मिल जाएंगे, तो बहुत ही बहतरीन book है, तो यह हैं आपके top 7 subject, और भी अगर कोई आप चाहते हैं, 11th है 12th में, specifically 12th commerce के लिए, 12th science के लिए, 11th commerce, 11th science के लिए, books के suggestion में प इदी बगएरा competition है, government exam के तैयरी कर रहे हैं, तो सब book के suggestion मेरे वहाँ पर भी है, schools हो गया, colleges हो गया, या फिर competitive exam हो गया, सब book के suggestion आपको description में, सबसे पहला link आपको उसी का मिलने वाला है, तो यह था आज का video उमीद कर रहा हूँ, आपको समझ में आया होगा, अगर किसी और examination के लिए, classes के लिए, आप चाहते हैं, best book में बताऊं, तो please description में, sorry, comment box में, हमेशा बहुत जादा description हो रहा है, comment box पे comment करके मुझे बताईएगा, कि सर मुझे इस class के books चाहिए, या इस subject की book मुझे समझ में नहीं आ दी, तो मैं कौन सी purchase कर सकता हूँ, तो मुझे research करकर, find करक teacher से बात करके, या अपनी खुद की knowledge से मैं आपको suggest करूँगा, कि आप कौन सी book से पढ़ सकते हैं, right, मिलिंगे next video पे किसी और interesting topic के साथ जद पढ़ते रहिए, महनत करते रहिए और आपका अब भी दिना आएगा, thank you so much